मित्रों आजे वाद करवी छे साहित्य औने समाज वच्चे ना अविभज्य एवाई संबंध नी आ संबंध ने तमें अनुबंद पण कई शको साहित्य औने समाज व्यापक समाज अथवा तो सर्जक नी आसपास नो समाज ए बे वच्चे के एवो अतूठ अविभज्य संबंध चे के जे साहित्य माँ जानता के अजानता अलेखातो रहे चे इंग्लेन ना मानुजिवन विशे एक अंग्रेजी लेखके सर्जक के वाद करे लिए कि तमारे इंग्लेन नूँ मानुजिवन समझ वाए अन्य समाज जिवन के मुझे ए तपास कर भी होए तो तमारे इंग्लेन माँ फरवानी जरूर ना थी इंग्लेन्ड नूँ साहित्य तमें तपासी जाओ तमने इंग्लेन्ड वडखाई जशे त्या नारित्रिवा जो संस्कार जिवन घड़तार अब दाउज साहित्य मां प्रति बिंबातू होई चे आम कहवा पाचनों अर्थ आज चे कि साहित्य नों अने समाज नों एक चोकस अनुबंध होई चे एक संबंध होई चे जानता कि अजानता सर्जक द्वारा साहित्य कृती पर पड़तो होई चे तेनी असर जिलाती होई चे अभणे थ्या हम अभणे तिया रावी पाठक साहिब राम नारा विश्वनाद पाठक हे मुझा आपक फ्र्यमाननाद अक्ष्प आओं विश्यः आवी केक वाद करी उनकलि हो फिड़का खेए मॅने कैंुके प्रेमाननदन आ अक्ष्य नों आख्या नों मा गुजरात टी ताने बिर्दावी गुज्राती समाजनू प्रतिभिम गुज्रातियों ना समाजनू प्रतिभिम आपने तियां कईो सर्जक सव विशेश यहां साहीतियमा जिल्ये छे तम्हें जोयू छे अथवा तो आपना सुख्यात सर्जको छे इसर्जको ना साहित्य ने वाजता तमने यह लागे छे कि आहियां मारो प्रदेश अथवा तो मारो गुज्रात कि मारा गुजरातना संस्कारों रीत रिवाजों रहनी करनी रीत वात बोल चाल जीवन व्योवारों अब दू वत्ता वच्छा अउशे जिलाईयू छे एव तमें जोई जहश्य आन जीव जिलावानुच सहज छे आ कोईपण सर्जग प्रारंब्बे कहिए जानता कि अजानता पोताना समय नी ए समय मा जीवाता जीवन नी चाप तुमना साहित्यमा जिल्तों होई छे मौतामे लिए अर्थमाँ सर्जग छे एपटाना समय नुसंता थो पोताना जमानानुसंता अपो यह म मके और खा वाते हो जोई पताना समय नु-संतान सारजजड POLGEया इये समय माँ जीविया छे जे समाज माँ जीविया छे एफ ये समाई और समाज ना पढ़ श्मातर्चाई 9 गंद शुंद自 और स्पहित्म सर्जन इंद ये अगविना के प्रशर्या विना रेती नथी प्रजाजीवन इनी आसपास जेए छे ए प्रजाजीवन इना आनंद इना उत्सव इना व्रत इना तप इनु राग त्याग गमा अंगमा हर्ष शोक सारा माठा बनावो टुक माँ जीवन माँ जेजे बनवानी शिक्यता के संभाव ना होई अथ्व तो एउ बन्तू एमने पोता नी आसपास जोयू होई ए घटना ने प्रसंग ने बनावने इस साहित्यना माध्यम द्वारा पोती की रिते पोता नी शेली आलेखिया छे बिजाशब्द में पन के शिक्याए के सर्जक नी आख छे ने एक एवो कैमेर उछे कि जे पोता ना समय ना द्रिश्यों ने जिलिया छे केचप काला छे अनने पजी साहित्यमा पोती की रिते ढाला छे एटले नीजी द्रुष्टी कौन अपने तमाम यूग ने तमें जोईशब्द में अपने त्या गुजराती साहित्यमा जे उग विवाजन था यूच्या शुधारक यूग यूग ने जे नाम करना प्यूच्या शर्जकन नाम थी पन एने ओड़काई चे पन अहीं आपने इनी लाक्षनिक्ताना संधर्वे जोईए तो सुधारयुग मा सुधाराबादी जे वलन चे अंगरे जोन आविया पचे लोकोई जे जिल्यूँ एनो पड़गो एमा पड़ा जे पंडित यूग मा पांडित्य अले जेक अभ्यासू विद्वान यूनिवर्सिटी नू शिक्षन प्राप्त एवा सर्जत नी शेली अने आदर्श एमा जिलायो जे गांधी यूग मा शूच गांधी जीराया विचार अनू प्रती बीम्प घणा घणा सर्जकोई जिल्यू एक रांती या आजादी माटे नी लड़त यह अहिंसक विचार सरनी अब दूज गांधी यूग ना साहित्येमा जिलायो जे अबड़ जेने अनू आधोनिक यूग कहिये छे अने एमा दलित वाद नारी वाद देशी वाद जेवा वर्गी करण करिये छे ए वर्गी करण पण एक रीतिय जोवा जेये तो बढ़लाता समय नू बढ़लाता समाज नू चित्र सर्जके यमनी कृतिमा आगवी रिते पोत कोई पण यूग यहम कही शकाए कि समाज ना पढ़गाने जिल्या विना रहतू नथी और रहे छे तो भाग्याज रहे छे अपड़े तिया एतला माटे साहित्य ने समाज नू प्रतिभींब गीदू चे कि समाज मा जे जे गटना गट्या चे येना पढ़गाओ येनी ची आसे शines ना हर्षिनाद साहित्य मा जबात घिल्या अंगले जीमदों पॉरते कि लिट रहे जब फो clesाइटी ने दिःतला और समाज नू दर्पन छे जे वह समाज एव ए समाज नू प्रदेश नू एव भाक्षानू साहित्य तो एक बिजी पन अंग्रेजी मा एक विजान मली आव्यागे छे दे लिट्रेचर इज एक्स्रे ओफ सोसाइटी एक्स्रे मां के आपण सुंदर होई तो आपणी सुंदर तेमाना डोकाती होई एक्स्रे छे एक बीमारी ने दर्शावतू एवी एक फोटोग्राफी छे कि जे शरीर मां रहेली नुक्षान सडो इन्ने निर्देश तो समाज म जे सडो छे जे बदियो छे जे मरियादा आओ छे एने पर ए मुकी आपए छे अले मिररतो खरो जे वो छे एवो समाज बतावो अहीं सर्जनक्षेत्र जरा जुद्धी वाद पाछे आपणा आगल जता करिये छे जे वो छे आटले के वो यह था तत्त मुकी देशे मारी आस आपणा यथा तत्त साहित्यमा मुकू ना प्राढ़म पेज घंदुत्युको पोती की रीते है पोतानी निती रीती है पोतानी शैली है करनके दरेग सर्जक्नी शैली निरूपन रीती में प्रेजंटेशन जुद्धू ओवानौ अले पोतानी शक्तिमती अनुसार समाज इ गटनाओने, समाजना प्रसंगोंने, व्यावहारोंने, ए मुक्ये छे अन एरीते जिले छे अर्थात एम कई शकाई कि समाज मा जे बनाओ बने छे गटनाओ गटे छे ए गटना, ए प्रसंग, ए पात्रों, आसपास मा जीवता पात्रों सर्जक ना सम्वित पर तिवर असर पहुचाड़े छे अने एनो प्रती ध्वनी, एना पढ़गा सर्जक पतानी सर्जन कृती मा व्यक्त करे छे हजू बदारस पश्टरीते के हुई तो कई शाकाई कि समाज ना प्रवा हो, परिश्थिती हो, अईतिहासिक, सामाजिक, सांस्कृतिक अने धार्विक, मान्यताओ, आहठिक जे स्थिती छे पताना समाज निंग, ए बदानी असर जीवाता जिवन पर जे रिते पड़े छे जे रिते वईचारिक अने बवदिक आंदल लनों, पेली परिश्थिती माँथी जन में अचे अने परिणा में, जीवन माँ जे उथल पाथल ठाई छे, पल्टा आवे छे एनी वात, एनी असर सर्जक पताना साहित्य माँ जिल्टो ओए छे एडले जीवातू जे जीवन छे, एज जीवन नी पश्चाद भू समाज जीवन माँ पड़े गोई छे साहित्यकार एज समय माँ जीवे छे, एनी आसपास माँ आ घटना ओगटी छे आ घटी विदियो एने प्रत्यक्ष जोई छे के सामड़ी छे पचिये जे जीवातू जीवन छे, समाज माँ एज जीवाता जीवन नो आखो आलेक सर्जनात्मक कोटिये, सर्जननी शिष्टने साचवतो एज साहित्य मारचे छे, आलेके छे, उतारे छे एटले के प्रजाना, उत्सवो, लोक मेलाओ, रित रिवाचो, मान्यताओ, धर्मो, ब्रतो, तपो, गनाती अने कोमना बंधनों अब दू जावे, सामाजिक रुडियो, एनी आसपास जे मानों समाज जीवी रहे हो छे, आने ये पात्रना माध्यम थी, के परिश्थीती ने पुतानी कृती मा वणी लईने सर्जग आले खिया छे, अने एम ए वार्ता, ए नवल कथा, ए कांकी, के क्यारेक वस्तु प्रधान, कथा प्रधान, कावियनू सर्जन पण ए करे छे, अपड़ा साहित्य मा तो आरंब थी जोईशकों, दलपत्रा में बोध प्रधान कवीता आपी, नर्वद मा एक जुस्व हतों, लड़ी लेवानों, जनून पुर्वां, रमण भाई, निलकंठे, जे पद्रम बद्र, आश्य प्रधान कृती आपी, ए समाजनू जराम, विरूप, हास्यनी शर्ते, हास्यना माध्यम द्वार आपणी समक्स मुखी आपे छे, गोवर्धरना में शुँ करियों, कुमुद विद्वा थेईचे, उजली कोम मा जर्मीचे, अले फरिथी नव परनीशक्ये, आथी ए सरश्वती चंद्र ने अन्हद चाहती होवा छता, प्रमाद द्विद्वा होवा ने कारणे, सरश्वती चंद्र साथे परणावी शक्ता नथी, अन्हें कुमुद ने परणावे छे, एनो आक्रोष पन ए समय मां, गोर्दर नामने सान करवो पड़ी होतो, पन्नालल पटेल गांजी अन्हें जिवी पात्रों निर्मान करें छे, ए संपर्ण काल्पनिक नज होई, पताना समय नी जे मान्यताचे कांजी छे पटेल छे, अन्हें जिवी छे अन्य गनाती नी छे, परणा में बन्य न परणी शक्ते, अन्हें छेक्षुती तमें जुओ, इस संगर्ष चाले छे नवल गथामा, उमा शंकर जोशी ना, एकांकी तमें जुओ, सापना भारा, एमा पाण ततकालें समय मां स्त्रीनु चित्र, शैल्या, कडला, सापना भारा थी, प्रति बिम्बातु तमने जोवा माला छे, अर्थात, समाजना जे निती नियमों छे, इना बंदनों सर्जक कांतों पाड़ें छे, अन्हें कांत को, आजको आपीने तोड़ें छे, ये बन्ने श्थितियों वां समाज तो लोकायत छे, कांजी अन्ते जिवीने, गांडी जिवीने लेने जतो रहे, क्या ये परंपरा भंजग बनने छे, मुनशी पन आपड़े परंपरा भंजग तरीखे सुख्यात छे, ये मनी सामाजिक नवलक थावत में जूओ, अन्ने प्रहसननी कोटिया पहुचता सामजीक नाटको जूओ, ये मनी केटलीक वारताव पन मुनशी नीचे, परंपरा भंजग लागे, ये कोटी नीचे, आपने त्यां गांधी यूग मां जे केटलाक प्रादेशिक सर्जको नवलक था कारो, वारता कारो आविया, अन्ने पोताना समाजीने, पोताना प्रदेशिने नवलक थाने वारता द्वारा जीवत करियो, जवेशन्द मेखाणी आखू सवराष्टी, शोठी समाजनू प्रतेविम, अन्ने ये द्वारा सवराष्टनी जी असमी ताचे एने जीवत रिते आलेकि, पन्नालल पटेले आखो इडर्यो प्रदेश उत्तर प्रदेश अने त्याने समाज जीवने ने वाचा आपी पितामबर पटेले पन उत्तर गुजरात ना जीवनने खासकरीने खेडुद जीवनने मुर्तीमंद करियू एजरीते पुष्कर चंद्रवाकर बाल अने नळकाठानों विश्तार मडियाये मुंबय अने सवराष्ट ने पेटली करे चरोतर ने पताने साहित्यमा इनी तमाम खुबियों अने खामियों साथे मुकिया प्या समाज आरिते साहित्यमा प्रति बिंबातों होई छे अनु आधुनिक युगमा जे दलित साहित्यमा इवाद करे चेमा तमे जोसेप मेकवान ने चरोतर ना प्रतिनिधी तरीके तो दलपत चोहां ने तमे उत्तर गुजरात नाने महिशाने ने आजुबाजुना दलित आन विषेशों ए रिते वार्ता रुप अथो तो नवलक थारुप पाँ मे झे गलुचिक युदसूना प्रति बिंबातों है चेर्के मैटे पुज जोई लिएक कि जुप एक समाज नूंगा जोई बिधे तो इशिन ब्रति दल्राइ। तो लिट्रेचर इज़ सोसाइटी ओफ दो मीरर ओफ दे सोसाइटी हैं की दू एनी बिजु पासु आपड़ अता पास यहां के उबने छे सर्जक नू सर्जन साहित्यमा जे जिलाई यू छे एनी असर लोग जीवन पर पड़ी छे एक जुदी रिद्य पण वीचारी शड़ा है के जे पहला पहली वीचारी के पई समाज ने सर्जक पतानी कुर्टी मा आ लेकिया चे तो यथा तत्थ रूपे तो नथी जा लेकतो अबड़े वाद करी यहनू रूप बढ़लाई छे यहनू आकार बढ़लाई छे समाज जे वो छे ते वो नखशीख तस्वीर जे रूपे जो यह एरी ते तो नथी जा लेकातों जे तफावत केमे राथी लिदेली तस्वीर मा अने सर्जक के यहलेके चित्रकारे पीछी रंग अने रेखा थी उभी करली एक द्रश्य एक उभा करला एक द्रश्य एज घटना नोईद प्रसंग ने तो ए बेमा जेटलों तफावत छे केमे राथी लिदेली तस्वीर अने चित्रकारे दोरेलू चित्र ए बेमा जेटलों तफावत छे एवज तफावत वास्तव जिवन अने वास्तव जिवन नो पड़तों साही त्यमा पढ़गों ए बेमा छे अले यथा तत आलेखन नथी नर्यू औने मात्र अनुकर्ण कई शकाई एवु आलेखन पंड नथी अर्थात जेवो समाज छे एवो जे नथी आलाखते तस्वीर उपर करेली गूठणी छे सर्जन एशू छे कलाकार्नी पीछी छे चित्रकार्नी पीछी छे अने एमा ए पोती का रंग उमेरे छे अने एम ए समाज ने प्रत्यक्ष करावे छे तमने थोड़ाक द्रश्टांत गुजराती ना तो आप्या छे थोड़ाक विदेशी कृती हो अने इसर्जकों ना पणापू प्रांस नी क्रांती ना घडतर मां वोल्टेर रुसो अने ट्रोड़ेस्की अवा सर्जकों नो प्रत्यक्ष ने आननिय फाड़वतों समाज मां जिवता मानियों ना दुखो अने आपतियों निरूपन करीने त्यानी मड़दाल प्रजाने बेठी करवानू काम करी उतों अन्ने जिया आपतियों तु एन निरूपन करीने समाज ने बेठो किर्यों अन्टू दी लास्ट अपड़े त्याजे सर्वदहीनों ख्याल छे ने कदाच आप पुष्टक माँ ए सर्वदहीनों ख्याल जिलायों विजोएक पुष्टक नों संदरवापों अंकल्स टॉम्स केबीन ए वांची ने अमेरिकानी बापडी अने बीचारी जे प्रजा हाती यहने अन्न माटे रोटी माटे रम खाणों सर्जा अपने त्यापण तमें जूओ रव देशाईनी नवल कथाओ ग्राम लक्ष्मीड लो शिक्षित युवानों ने ग्रामा भिमुख बनावनू काम अनवल कथाए करी तो भारेलों अगनिये क्रांती नी ज्वाड़ाओ पेटावी यहमका ये तो सेज बन्नान अपना अदर् ग्रंतों रामयान ने महाभारत ये ग्रंतनों आपणा जिवन मां केटलू स्थान छे ये पन तपाशी जवा जव एक बुद्धो चे तादपरियो ये छे के त्या अने त्यारे सर्जकोई मात्र समाज ने जा लेखियो चे अने साथे साथे पोताने जेवो जोईतों तो ये उभोपन करिया है अटले एम कई शकाए कि साहित्य मात्र समाज नू प्रती बीम नथी पाड़तों पन तेनू प्रती निधान पन करें चे आने उर्द्वी करन पन करें चे देश आजाज थे यो तो येमा साहित्यनू प्रदान नानू सुनू नथी मेगाण नू सिंधड़ों कावियों जबत थाए अने छताए एननी लिथो प्रिंट द्वारा एक गामे गाम पहुचे अने गवाई समाज नी अभी रुची नो पढगो साहित्यकार पाड़े छे अन्यसमाज नी अभी रुची ने घड़वानू शुब कारियों पण साहित्यागार लेके सर्जक करें आपड़ें कई एची कि साहित्याने समाज ये अविभाज्य चे अविना भावे एक बिजया साथे जोड़ा एला चे तो एम कई शेकाए कि सर्जक नी जवाबदारी आवे चे समाज ने सुधारवानी पवतानों समाज जेवो चे एवो आलेखवानी आदुनिक युगतमें जुओ आदुनिक युगना सर्जकों पवतानी सर्जनात्म कृति मां भाग्येज समाज आभी मुख रहिया चे क्या कज रहिया चे एमने तो साहित्यमा एना रूप प्रयोगों ची जानपत्त्रों बनी आने सर्जनीनी शक्यताओ ता पास्वियाती अले एमनों येतुक एमनों लक्ष जुद्धों हतों अपने त्यकेवाई छेने हुं क्या अहीं मारू कि तमारू एकेई काम करवा आवयो चों मत बस फक्त फरवा आवयो चों आ समाजनी जवापदारी मारा पर नथी मारतों मात्रा सर्जन करूँछे अने शर्जननों एतुझ मुख्या रहेश्य लोगपरंपराम अपने पूछो चो मुझे ने के हुशू करूचू मने ज्या गमें त्यां हरूचू फरूचू अले एक वो वर्ग एवो सर्जक समुपन छे आपने तया कि जेमने समाज शुदारनानों टोपलों के जवाबदारी पताना पर नती ली थी अने ए सर्जक नू करतवय पन करतवय हशे फ फर्जना लादी शकुएना परूचू सर्जक चे तारे समाजने सुतर्वानु बीड जड़पवानु छे तरो साहित्यो समाज भीमुख और जोए आने हमा समाजने प्रत्यक्षे के परोक्षे जीवन जिवाना कोई बोधिपाट मनता हो जोए ना इव आपने नके शेके ज समाजनु जगानु गवाउ जोए एव दूराग्र अस्थाने छे आ सभानता साथे आपड़ा प्रश्टने समझवानु छे साहित्यनु सर्जननु प्रमुख ने मुख्य उद्देश आनंदनों छे रसानु भूतिनों छे संदर्य लोक नो साक्षात कार करावानों छे सभाबदारी छे इनी उपर लादी न शकाए जो एम करवा जहिए तो साहित्य कृती सर्जवा मां जोखम उभू थाए कला कृती ने ये बाधक नड़े बाधक निवडे आथीज आधीज सहज रिते समाजनी गतिवीदियों ने लई अने साहित्यनु सर्जन करता होई तेमा साहित्य साहित्य बनू जोई ए पूर्वश रच्या समाजनु गमेटलु उत्तम आलेखन होई पर नवलकथाना लक्षणों ने जो एकृति सार्थक न करती होई तुकी वारताना स्वर्प लक्षणों ने सिद्ध न करती होई कि नाटक नी कि एकांगीनी शिष्ट ने साच होती न होई तो समाज आलेखन गमेटलु प्रबढ के प्रभावक होवा चता पण ये साहित्य कृति तरीके निश्पर जाई चे टुक मां सर्जनने अने समाजने संबंद छे समये समीं दरेक काल अने काल खंडे समाजनु प्रतिविम साहित्यमां जिलातु रहियो चे से टो डीजे पक्षे साहित्यें द्वार समाज घडतर पण था तूरेए चे आले एम कई शेक आंने समाज एक वीज़ाना थे एक बीजाना पोषक छे अने एम कहीने एक आदर्ष समाज नी परिकल्पना आपणे ती आदर्ष नके नी परिकल्पना गणा-गणा समिथी रामाइन पने इक आदर्ष नकर राम राज ये, युटोपिया, त्याँ ती आरम पीशका है, पर अपने अर्वातिन साहित्य मे यह तो कुंदनिका बेने साथ पगला आकाश्मा स्त्रीनी मनदश्या अने पतानो निजी नोख अवाज आम तो नारी नो ए अवाज आपने बद्धा जानिये छे इब सननी पेली डोल साहु स्कृती अने इमा नोरा एम कियो है कि नोरा घर छोड़ी अने जे निकली पड़ी घ अने आमने नारी वादी सर्जन कर यू हम कैया चे समय समय आप्रकानी कृतियों मडती रहिछे अने मडती रह चे एक वाज सत्या चे कि परस्पर स्वत्ता उच्छां आउशे समाजनों प्रतिभिम साहित जिल्तू रहिए छे अनि गणी गणी वा साहीत्य चे ये समाजने घड़त्व रही हो चे परस्पर एक विजाना पूरग चे आ बन्ने बच्चेनों संबंध आ अजना वक्तवियनों मुख्ये है तूरत अबार फरी नवा मुद्धा विशे नवा विशे साथे मलीशो